Hello everyone, I am Priyanka Gaur, welcome back to my channel LearningWithPace. आज की हमारी थियोरी है ट्रायर्किक थियोरी एंड ये थियोरी दी है रॉबर्ट स्टर्नबर्ग ने। तो इसके बारे में हम प्रॉपरली डिटेल में बात करेंगे। इंपॉर्टेंट थियोरी है, स्किप नहीं कर सकते। इसके अलावा यहाँ से जिस तरीके के क्वेश्चन ऑलरेडी टेट में आए हुए हैं, बेसिकली CTET में जो आए हुए हैं क्वेश्चन, उनके बारे में हम बात करेंगे। ठीक है, तो चलिए अपना टॉपिक शुरू करते हैं। रॉबर्ट स्टर्नबर्ग, तो रॉबर्ट स्टर्नबर्ग्स थियरी है थियरी ऑफ इंटेलिजेंस। तो इन्होंने जो थियरी दी है उसका नाम है ट्रायर्किक थियरी। ठीक है, ये चीज आप ध्यान रखेंगे। एक तो कि इन्होंने जो थियरी दी है उसका नाम है ट्रायर्किक थियरी। इसके अलावा इन्होंने ये जो थियरी दी थी ये अपनी एक बुक में दी थी, अपनी एक बुक में इन्होंने ये थियरी दी थी जिस बुक का नाम है बियॉन्ड आईक्यू 1985। ठीक है, ये बुक 1985 में थी। इस बुक में इन्होंने ट्रायर्किक थियरी को जो है इंक्लूड किया था। अब देखो, रॉबर्ट स्टर्नबर्ग कहते हैं कि हर एक इंसान इंफॉर्मेशन को या अपने आसपास की नॉलेज को किस तरीके से ग्रेस्प करता है या अगर उसके सामने कोई प्रॉब्लम आती है तो वो किस तरीके से उन प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। ठीक है, तो इसके बारे में इन्होंने पांच स्किल बताई थी। ठीक है, फाइव स्किल्स बताई थी कि किस तरीके से ह्यूमन बीइंग इंफॉर्मेशन को गैदर करते हैं एंड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। ओके, तो सबसे पहली है एनकोडिंग, दूसरी है इन्फेरिंग एंड तीसरी है mapping, fourth one is application and fifth one is response. Okay, तो इन्होंने कहा इन पांच स्किल्स के थ्रू हर एक ह्यूमन बीइंग जो है इंफॉर्मेशन को गैदर करता है। तो एनकोडिंग में इन्होंने कहा कि भाई किसी भी इंफॉर्मेशन को आइडेंटिफाई करना, क्या करना, उसे आइडेंटिफाई करना या ये कह लो पहचानना, या फिर ये कह सकते हो कोई अगर प्रॉब्लम आई है इंसान के आगे तो आप उस प्रॉब्लम को पहचानते हो, आइडेंटिफाई करते हो। ओके, तो प्रॉब्लम को, सिचुएशन को आइडेंटिफाई करना क्या कहलाता है, एनकोडिंग कहलाता है। अब आपने क्या करा, आपने प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करके इन्फेरिंग किया। इन्फेरिंग का मतलब है कि आपने इंफॉर्मेशन को गैदर किया। ठीक है, यहां पर आपने आइडेंटिफाई किया इंफॉर्मेशन को, फिर आपने इंफॉर्मेशन को गैदर किया। अब इंफॉर्मेशन को गैदर करके भी आपने ये देखा कि उसमें क्या इंपॉर्टेंट है, क्या इंपॉर्टेंट नहीं है, या जो आपने इंफॉर्मेशन गैदर की क्या वो इंपॉर्टेंट है या नहीं है। इन्फेरिंग का मतलब ही यही होता है कि आ, किसी चीज का डी रूट करना, ये देखना कि क्या वो वाकई में चीज इंपॉर्टेंट है जो चीज आपने कलेक्ट की है। फिर इंफॉर्मेशन को गैदर करने के बाद, ये देखने के बाद कि जो आपने इंफॉर्मेशन गैदर की है वो इंपॉर्टेंट है या नहीं है, उसके बाद आपने उसका रिलेशनशिप बिठाया, जैसे कि अपनी करंट सिचुएशन को आपने, अपनी करंट सिचुएशन या करंट सिनेरियो को आपने अपने पास्ट सिनेरियो या पास्ट सिचुएशन के साथ रिलेट किया और इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप देखा, ठीक है। एंड उस हिसाब से आपने फिर क्या करा, आगे का काम शुरू किया। एप्लीकेशन का मतलब है आपने फिर उसको अपने यूज में लाया। रिस्पॉन्स का मतलब है कि आपने उसको यूज में लाकर अप्लाई करके उसको रिस्पॉन्ड दिया, ठीक है। सो देखो, जैसे कि आइडेंटिफाई ऑफ इंफॉर्मेशन का मतलब कोई आपके सामने प्रॉब्लम है, हम्म, चलो आपकी ही बात कर लेते हैं, आपको भी CTET के एग्जाम क्लियर करना है, ठीक है। तो आपने क्या करा, आपने सारी इंफॉर्मेशन गैदर की, किस तरीके से तैयारी की जाएगी। फिर आपने इन्फेरिंग किया, जो आपने इंफॉर्मेशन गैदर की CTET के लिए, क्या वो इंपॉर्टेंट है या नहीं है, अगर इंपॉर्टेंट है तो उसको आगे लेके चलो, नहीं है तो उसको जो है हटाते चलो। फिर आपने मैपिंग किया, मतलब आपने करंट जो अभी CTET होने वाला है तो इसमें जो आप प्रिपरेशन कर रहे हो एंड जो पहले आप प्रिपरेशन करके आ चुके हो जिसमें आपने क्लियर नहीं किया था, दोनों के बीच में आपने कंपेयर किया एंड रिलेशनशिप बिठाया। तो अब आप यहां पर यह सोचते हो कि जो मैंने पास्ट मिस्टेक की वो मैं यहां नहीं करूंगा, ठीक है। फिर एप्लीकेशन में आपने क्या करा, जो आपने इंफॉर्मेशन यहाँ गैदर कर कुर के सब कुछ आपने यहाँ देख लिया था कि कितना कुछ पढ़ना है, उसको आपने अप्लाई किया, मतलब आपने पढ़ना शुरू कर दिया, एग्जाम दिया तो that means आपने उसका रिस्पॉन्ड कर दिया, ठीक है। रिजल्ट आया तो that means आपके फेवर में एंड आपने ये स्किल का अच्छे से यूज किया, ओके। तो ये हो गया पांच तरीके जिसकी वजह से जो है हम अपनी इंफॉर्मेशन को गैदर करते हैं या किसी टास्क को कंप्लीट करते हैं या किसी सिचुएशन को हैंडल करते हैं, ठीक है। अब इन्होंने ट्रायर्किक थियरी में क्या कहा, ये तो यहां पर इन्होंने पांच स्किल बताई थी, अब ट्रायर्किक थियरी में इन्होंने क्या कहा उसके बारे में बात करते हैं। तो ट्रायर्किक थियरी में ना इन्होंने मैं ये भी इरेज कर देती हूँ, प्लीज इसको लिख लेना कि बियॉन्ड आईक्यू बुक थी 1985 में, इन्होंने इस बुक में ही ट्रायर्किक थियरी को इंक्लूड किया था। सो, यहाँ पर इन्होंने ना इस थियरी की, ट्रायर्किक थियरी की तीन सब थियरी दी हैं। ओके, एक तो है कॉन्टेक्सचुअल, जिसे हम प्रैक्टिकल भी कह सकते हैं। दूसरी है एक्सपेरिएंशियल, जिसे हम क्रिएटिव इंटेलिजेंस भी कह सकते हैं, ठीक है, एंड इसको हम स्ट्रीट स्मार्ट भी बोलते हैं। फिर है आपकी कॉम्पोनेंशियल, एंड इसको हम एकेडमिक भी बोल सकते हैं। देखो इस तरीके से आपको ये याद करना ही करना है। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो इनके सब, ये जो सब नेम्स हैं इनको भूल जाते हैं, लेकिन आपने ये करने हैं, ठीक है। एग्जाम में यहां से क्वेश्चन आता है। ओके, अब देखो यहां से, और हाँ एक चीज और, यहां से ही क्वेश्चन आया हुआ है एक 2013 में, CTET के 2013 में आपका एक क्वेश्चन ये आया हुआ है कि जो रॉबर्ट Sternberg ने ट्रायर्किक थियरी दी है उनमें से आ, कौन सी थियरी नहीं है, जो उनमें से मतलब उस थियरी के कौन से पार्ट नहीं है। तो चार ऑप्शन थे, एक ऑप्शन ये था, दूसरा ऑप्शन एक्सपेरिएंशियल था, तीसरा ऑप्शन कॉम्पोनेंशियल था, एक फोर्थ ऑप्शन और दे दिया, तो फोर्थ ऑप्शन में था सोशल, ठीक है। और क्वेश्चन ये दे दिया एग्जामिनर ने कि जो Sternberg ने ट्रायर्किक थियरी दी, तो ट्रायर्किक थियरी में इन चारों ऑप्शंस में से कौन सी सब थियरी इन्होंने नहीं दी थी। तो अब देखो इन्होंने कॉन्टेक्सचुअल दी, एक्सपेरिएंशियल दी, कॉम्पोनेंशियल दी, बट इन्होंने सोशल के बारे में बात नहीं की थी, ठीक है। तो इस इंटेलिजेंस के बारे में इन्होंने बात नहीं की, तो इसीलिए ये वाला यहाँ पर आपको टिक करके आना था। तो ये ऑलरेडी आ रखा है 2013 CTET में, तो मैं इसलिए बता रही हूँ कि ये एक तो इंपॉर्टेंट थियरी है, ऊपर से क्या है ना कि इसमें जो ये नाम है ना, आपको ये नाम भी ध्यान रखना है, इनके अंदर जो भी मैं बताऊंगी वो भी आपको कंप्लीटली ध्यान रखना है। ओके, तो जो मैंने वो पांच स्किल बताई है ना, उसको आप फिर भी थोड़ा सा इग्नोर कर सकते हो, देखो थोड़ा सा, ठीक है, लेकिन इसको तो आपने करना ही करना है। ओके, याद रखना है ये मतलब। अब देखो यहां पर बात करते हैं कॉन्टेक्चुअल और प्रैक्टिकल। अच्छा, इससे पहले मैं ये बता दूं कि इन्होंने क्या कहा था इंटेलिजेंस के बारे में। इन्होंने कहा रॉबर्ट Sternberg ने कि इंटेलिजेंस एक इस तरीके की मेंटल एक्टिविटी है जिसकी वजह से हम अपनी एनवायरमेंटल लाइफ में डील कर पाते हैं या डे टू डे लाइफ में हम डील कर पाते हैं उस इंटेलिजेंस की वजह से। तो इन्होंने कहा कि इंटेलिजेंस एक ऐसी मेंटल एक्टिविटी है जिसकी वजह से हम अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में, अपनी डेली लाइफ रूटीन में एंड इस एनवायरमेंट में डील कर पाते हैं। ओके, तो सिचुएशन के साथ डील करना, एनवायरमेंट के साथ डील करना is what intelligence according to Robert Sternberg. तो इन्होंने बात की कि भाई एक इंटेलिजेंस कौन सी होती है, कॉन्टेक्सचुअल और जिसे हम प्रैक्टिकल कहते हैं, एंड ऐसे लोगों को हम स्ट्रीट स्मार्ट पीपल भी कहते हैं। तो इन्होंने कहा कि हम क्या करते हैं ना, हम ना एनवायरमेंट को अडेप्ट करते हैं, मोल्ड करते हैं, मॉडिफाई करते हैं, ठीक है। इन्होंने क्या कहा, हम एनवायरमेंट को क्या करते हैं, हम अडेप्ट करते हैं, हम मोल्ड करते हैं एंड मॉडिफाई करते हैं, ठीक है। अडेप्ट करना मतलब उसमें ढल जाना, मोल्ड करना मतलब उसको चेंज करना, मॉडिफाई करना मतलब उसको थोड़ा सा अपने अनुसार शिफ्ट कर लेना, ठीक है, अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग। तो इन्होंने कहा कि हम एनवायरमेंट को भी अडेप्ट भी करते हैं, मोल्ड भी करते हैं एंड मॉडिफाई भी करते हैं। तो इसीलिए इन्होंने यहां पर कहा कि ऐसे लोग जिनको ये पता है कि एनवायरमेंट को किस तरीके से अडेप्ट, मोल्ड एंड मॉडिफाई किया जा सकता है, ऐसे लोगों के पास कॉन्टेक्चुअल एंड प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस होती है। तो इनके लिए इन्होंने ना तीन टर्म और यूज की, किसमें, कॉन्टेक्चुअल और प्रैक्टिकल में तीन टर्म यूज की इन्होंने। एक तो कहा इन्होंने अडेप्टेशन, फिर इन्होंने कहा, अ, शेप, शेपिंग, या यहां पर अडेप्टिंग भी कर सकते हो, अडेप्टेशन, शेपिंग एंड then, अ, फिर इन्होंने कहा था, आई थिंक चेंज करने का कहा था इन्होंने, चेंज तो इसमें आ गया, अडेप्टेशन, शेपिंग एंड then इन्होंने बात की थी एनवायरमेंट को अपने अनुसार ढालने की, मॉडिफाई और सिलेक्शन, ठीक है। तो अब देखो यहां से क्वेश्चन आया हुआ है, ध्यान रखना, यहां से क्वेश्चन आया हुआ है। तो इन्होंने कहा कि अडेप्टेशन का मतलब वो है कि भाई हम सब लोग एनवायरमेंट को अडेप्ट करते हैं या एनवायरमेंट में एडजस्ट करते हैं, ठीक है। अडेप्ट करना क्या है, अपने आप को किसी चीज के लिए ढाल लेना, है ना। अगर आपको याद हो, हमने हेरिडिटी एंड एनवायरमेंट में जब एनवायरमेंटलिस्ट को पढ़ा था तो एनवायरमेंटलिस्ट ने इस बात का क्लेम किया था कि जो इंसान अपने आप को एनवायरमेंट के अकॉर्डिंग ढाल लेता है वही इंसान सर्वाइव कर पाता है। And not only human being, जितने भी लिविंग बींग्स हैं, जैसे कि जानवरों की अगर हम बात करें, एनिमल्स की अगर हम बात करें, अगर वो भी अपने आप को बदलते एनवायरमेंट के अकॉर्डिंग ढाल रहे हैं, एडजस्ट कर रहे हैं, that means they have the survival instinct in them, ठीक है। Only those can survive, uh, those who know how to adjust in the environment, right. तो इन्होंने कहा कि अडेप्टेशन का मतलब है कि जो एनवायरमेंट में अपने आप को अडेप्ट कर ले एनवायरमेंट के अकॉर्डिंग या एडजस्ट कर ले, फिर शेपिंग में इन्होंने कहा कि एनवायरनमेंट को चेंज करना। चेंज कैसे करना? इस तरीके से चेंज करना कि एनवायरनमेंट आपके लिए सुटेबल हो जाए। फिर मॉडिफाई और सिलेक्शन का मतलब यह है कि एनवायरनमेंट में आ, ऐसी चीजों को सेलेक्ट करना जहां पर आपको बेस्ट अपॉर्चुनिटी मिल पाए। अपने खुद के फायदे के लिए, अपने बेनिफिट के लिए आप एनवायरनमेंट को क्या करते हो, अपने अकॉर्डिंग सुटेबल बना लेते हो ताकि आपको बेस्ट अपॉर्चुनिटी मिले एंड आपका लाभ हो। ठीक है, तो यहां पर आपको क्या समझना है, तो इन्होंने ट्रायर्किक थियरी में सबसे पहले कंटेक्सचुअल प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस की बात की। तो ऐसे लोगों के पास प्रैक्टिकल थिंकिंग होती है, ठीक है, बिल्कुल प्रैक्टिकल सोचते हैं ऐसे लोग, बहुत अच्छा डिसीजन लेते हैं। ठीक है, तो ऐसे लोगों के पास, एग्जाम्पल बता रही हूं, ऐसे लोगों के पास डिसीजन लेने की पावर बहुत अच्छी होती है। एंड ऐसे लोगों को हम स्ट्रीट स्मार्ट कहते हैं। क्यों? क्योंकि इनको पता है कि एनवायरनमेंट में किस तरीके से हमें रहना है। एनवायरनमेंट को अपने अकॉर्डिंग अडेप्ट कर लेना, मतलब उसमें एडजस्ट कर लेना, एनवायरनमेंट को अपने अकॉर्डिंग चेंज कर लेना एंड एनवायरनमेंट को अपने अकॉर्डिंग मॉडिफाई कर लेना या उतना सुटेबल बना लेना कि आपको उसमें बेस्ट अपॉर्चुनिटी मिल पाए। ठीक है, फिर इन्होंने बात की एक्सपेरिएंशियल की, जिसे क्रिएटिव भी कहा गया। ऐसे लोगों के पास क्रिएटिव थिंकिंग होती है। ऐसे लोग जो है, ये वाले लोग कॉन्टेक्चुअल वाले, इनके पास अच्छा डिसीजन लेने की पावर होती है। ऐसे लोगों के पास क्रिएटिव अप्रोच होती है। ये किसी भी प्रॉब्लम को जब सॉल्व करते हैं तो ये क्रिएटिवली सॉल्व करते हैं। एंड ऐसे लोगों के पास इस तरीके की थिंकिंग होती है कि वो किसी भी सिचुएशन में बहुत इजीली किसी भी सिचुएशन को हैंडल कर पाते हैं, पजल्स को सॉल्व कर पाते हैं, है ना। तो एक्सपेरिएंशियल और क्रिएटिव में इन्होंने दो बातें कही, एक तो कही ऑटोमेशन एंड दूसरी इन्होंने कही नोवेल्टी। याद रखना है आपको ये टर्म, ठीक है। ऑटोमेशन का मतलब हो गया कि एक ऐसी ऐसी सिचुएशन जो आपने ऑलरेडी एनकाउंटर की हुई हो, तो आप कह सकते हो कि ऑटोमेशन का मतलब क्या हुआ, सिमिलर सिचुएशन। नोवेल्टी का मतलब होता है नया, न्यू, तो दैट मींस न्यू सिचुएशन, ठीक है। तो कैसे याद रखोगे, ऑटोमेशन का मतलब रखना आपको याद है कि भाई सिमिलर सिचुएशन, इसके आगे ऐसे ही लिख लेना। नोवेल्टी का मतलब है न्यू सिचुएशन, क्योंकि नोवेल्टी का मतलब ही न्यू होता है। अब देखो इन्होंने क्या कहा, रॉबर्ट स्टर्नबर्ग कहते हैं एक्सपेरिएंशियल और क्रिएटिव अप्रोच। ऐसे लोग जो होते हैं वो अपनी लाइफ में जो भी उनके प्रॉब्लम्स आती है वो बहुत क्रिएटिवली उनको सॉल्व करते हैं। जैसे कि आपके पास दो तरीके की सिचुएशन होती है, एक तो वो सिचुएशन होती है जो सिमिलर सिचुएशन होती है, जो आपने ऑलरेडी बहुत बार देख रखी है लाइफ में, बहुत बार you know encounter कर रखी है। एंड कुछ ऐसी सिचुएशन होती है जो बिल्कुल नई होती है, एकदम फ्रेश, एक नई चीज जो आपने कभी नहीं देखी लेकिन एकदम न्यू होती है, और वहां पर आप किस तरीके से क्रिएटिव अप्रोच का यूज करते हो। तो इसमें क्या होता है कि ऑटोमेशन मतलब सिमिलर सिचुएशन, नोवेल्टी मतलब न्यू सिचुएशन। तो ऐसी सिचुएशन में, सिमिलर एंड न्यू सिचुएशन में आप किस तरीके से प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हो, आप कितने क्रिएटिव आइडियाज लेकर आते हो, तो उनमें एक्सपेरिएंशियल या फिर क्रिएटिव यू नो इंटेलिजेंस होती है। एक्सपीरियंशियल का मतलब होता है एक्सपीरियंस पर बेस्ड, ठीक है। नेक्स्ट है कॉम्पोनेंशियल और एकेडमिक। ऐसे लोगों के पास एकेडमिक नॉलेज होती है। इसके अलावा एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग होती है, ठीक है, ऐसे लोगों के पास एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग होती है। इसके अलावा जो भी चीजें ये देखते हैं उनको ना प्रॉपर एनालाइज करते हैं, एनालाइज करते हैं एंड देन इवेल्युएट करते हैं। जैसे कि अगर कोई बच्चा है, उसे क्लास में फर्स्ट आना है या हाई ग्रेड्स लेने हैं, अब वो क्या करेगा, अब वो अपनी कॉम्पोनेंशियल या एकेडमिक इंटेलिजेंस का यूज करेगा, जिसमें वो क्या करेगा, अपने माइंड में एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग करेगा कि भाई मुझे क्या क्या करना है, अभी कैसे कैसे पढ़ना है, किस तरीके से अच्छे मार्क्स आ सकते हैं। तो वो सारे सिलेबस को एनालाइज करेगा, पार्ट्स में डिवाइड करेगा, देन इवेल्युएट करेगा, ठीक है। तो उसमें क्या, उस उस चीज को क्या कहेंगे, कॉम्पोनेंशियल या एकेडमिक कहेंगे, ठीक है। तो अब आपको किस तरीके से इनका डिफरेंस याद रखना है, देखो इसमें क्या होता है, बंदा प्रैक्टिकल सोच लेकर चलता है, और वो भी कैसी सोच, एनवायरमेंट के अकॉर्डिंग रहकर उसने क्या है, उसके अंदर सर्वाइवल इंस्टिंक्ट है, एंड एनवायरमेंट के अकॉर्डिंग रहकर वो डिसीजन लेता है, एंड डिसीजन उसके बेस्ट होते हैं। ये वाले लोग क्या होते हैं, इनके पास क्रिएटिव अप्रोच होती है, क्रिएटिवली हर चीजों को सॉल्व करने की एबिलिटी होती है। इसके अलावा कॉम्पोनेंशियल का मतलब होता है कि एकेडमिक अप्रोच, कि आपके अंदर एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग कितनी है, एनालाइज एंड इवेल्युएट करने की पावर जो होती है वो इसमें आती है। अब आपको इसमें और क्या-क्या चीजें ध्यान रखनी है, इसके अंदर का आपको ध्यान रखना है जो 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 मैंने बताया है। अब मैं आपको बताती हूँ कि एक क्वेश्चन 2015 CTET में आया हुआ है, किस तरीके का क्वेश्चन था। तो देखो क्वेश्चन में मैं बताती हूँ, यहां से क्वेश्चन था, क्वेश्चन में ऑप्शन मैं बता देती हूँ पहले, फिर मैं आपको क्वेश्चन समझ में आएगा, क्योंकि क्वेश्चन तो एग्जैक्ट मुझे भी याद नहीं है ना। तो एक तो ये था ऑप्शन में, दूसरा ऑप्शन ये था, तीसरा ऑप्शन ये था, एंड एक फोर्थ ऑप्शन था रीशेपिंग द एनवायरमेंट। तो क्वेश्चन में ये था कि भाई जो Sternberg ने ट्रायर्किक थियोरी में ये जो सब थियोरी दी है, ये सब थियोरी है ध्यान रखना, कॉन्टेक्सचुअल, एक्सपेरिएंशियल, कॉम्पोनेंशियल, ये सब थियोरी दी है, मतलब इसके अंदर ये तीन चीजें दी हैं, इसलिए इनको हम सब थियोरी कह रहे हैं। तो क्वेश्चन ये था कि कॉन्टेक्चुअल और जो प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस है इसमें ना Sternberg ने किसकी बात नहीं कही है, किसकी बात नहीं करी है। तो क्वेश्चन में आप जब ऑप्शन देखोगे, एक जगह था अडेप्ट या एडजस्ट करना एनवायरमेंट में, दूसरा था एनवायरमेंट को चेंज करना, तीसरा था एनवायरमेंट को अपने अकॉर्डिंग सूटेबल बना लेना, एंड एक था रीशेपिंग द एनवायरमेंट। तो अब देखो इन्होंने कहीं पर रीशेपिंग की बात की है, तो कुछ बच्चे कहोगे कि भाई ये कहीं तो है शेपिंग की बात, लेकिन नहीं, इन्होंने सिर्फ शेपिंग की बात कही है, रीशेपिंग की बात नहीं कही है ना। तो रीशेपिंग की बात नहीं कही, तो ये वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाता है कि भाई इन्होंने इसकी बात नहीं की, सिर्फ इनकी बातें की है। ओके, तो क्वेश्चन ये था कि भाई कॉन्टेक्चुअल और प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस में किस चीज की बात इन्होंने नहीं कही।
तो आपको इस पे आंसर लगा के आना रीशेपिंग द एनवायरनमेंट। तो उन्होंने शेपिंग की बात की है, ना कि रीशेपिंग की। शेपिंग का मतलब होता है चेंज करना, री का मतलब होता है उसमें और ज्यादा ऑल्टर कर देना एंड ऑल्टर करते रहना। ओके, तो ये थी हमारी थियरी ट्रायर्किक थियरी। देखो इजी है, थोड़ा सा बस समझना। जैसे कि ये जो है ना, ये टर्म्स ऑटोमेशन, नोवेल्टी, इनके मीनिंग भी देखोगे ना, ऑटोमेशन का मतलब ही क्या होता है, सिमिलर सिचुएशन को एनकाउंटर करना बार बार, जो चीज आपने ऑलरेडी एक्सपीरियंस में ले लिया। नोवेल्टी का मतलब न्यू सिचुएशन। तो अगर आप देखोगे ना तो आप अच्छे से रिलेट कर पाओगे इसको, ठीक है, अच्छे से रिलेट कर पाओगे। एक या दो बार प्लीज देखना इसको, अगर कहीं पर नहीं समझ आया, फिर भी कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं यहीं पर हूं, आप लोगों को रिप्लाई कर दूंगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, thank you so much for watching this video, thank you.